तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको HDFC bank से Loan Against Property लेना है। तो उनकी एक प्रॉपर्टी है जिसकी वैल्यू इस समय जो है 20 लाख रुपए है, तो उसके अगेंस्ट पे उनको कितना जो है लोन मिलेगा और उस लोन की जो है महीने की किस्त कितनी बनेगी, जैसे कि यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, फीस एंड चार्जेस क्या लगते हैं, क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर होती है, क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करेंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो HDFC में Loan Against Property में जो लोन अमाउंट है वो आपके जो प्रॉपर्टी की मार्केट वैल्यू होगी उसका 65% लोन जो है प्रोवाइड किया जाएगा। अब जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनकी 20 लाख की प्रॉपर्टी की वैल्यू है, तो 20 लाख प्रॉपर्टी पर लगभग जो है यहाँ पे 13 लाख रुपए का लोन जो है वो बैंक आपको प्रोवाइड करेगी। इसके अलावा यहाँ पे कोई भी रेजिडेंशियल और कॉमर्शियल प्रॉपर्टी के लिए जो है यहाँ पे एज अ कोलेट्रल उसके अगेंस्ट पे आप जो है HDFC bank से लोन ले सकते हो। अपनी कोई भी पर्सनल डिटेल हो या बिजनेस नीड हो उसके लिए भी आप ले सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे इजी रिपेमेंट ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा ट्रांसपेरेंट प्रोसेस रहता है, मतलब कोई भी हिडन चार्जेस वगैरह नहीं रहते हैं। इसके अलावा क्विक एंड एफिशिएंट सर्विस रहती है, मतलब आपको डोर स्टेप सर्विस मिलेगी जिससे आपका लोन जो है वो जल्दी प्रोसेस किया जाएगा। इसके अलावा जो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड अगर अप्लाई करते हैं तो उनके लिए जो है यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे self employed individual can benefit from our customise loan option. तो जो सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो गए उनको कस्टमाइज लोन ऑप्शन मिल जाएंगे और स्पेशली डिजाइन प्रोग्राम जो है वो सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए जो है यहाँ पे चलाए जाते हैं। इजी डेब्ट कंसोलिडेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। बात करें इसकी टर्न अराउंड टाइम, मतलब जो है आपके जितने भी डॉक्यूमेंट वगैरह है जब सबमिट हो जाएंगे, जो भी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट पे आप लोन लेना चाहते हो तो उसका जो है पूरा वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन होने के बाद जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह होंगे वो आप सबमिट कर दोगे तो 7 दिन के अंदर जो है वो आपका लोन जो है प्रोसेस कर दिया जाएगा। तो यही यहाँ पे बताया गया है, टर्न अराउंड टाइम जो है 7 डेज का यहाँ पे लगेगा। बात करें एलिजिबिलिटी की तो कोई भी देखिए सैलरीड एम्प्लॉय हो गया या सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो गया, इस स्कीम के थ्रू अप्लाई कर सकता है। बात करें इसके fees and charges, rate of interest, तो जैसे कि आप देख सकते हो रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर आप फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लेते हो तो 9.50 से स्टार्टिंग होती है, 11% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। वहीं अगर आप फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लेते हो तो 11.80% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है, 13.30% तक जाता है। प्रोसेसिंग फीस देख सकते हो 1% लगता है आपके लोन अमाउंट का प्रोसेसिंग फीस। इसके अलावा प्री पेमेंट चार्जेस वगैरह भी देखिए यहाँ पे लगते हैं, जिसको आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे प्री क्लोजर चार्जेस जो कि फॉर क्लोजर होते हैं तो उसके भी आपको चार्जेस यहाँ पे देने पड़ेंगे। इसके अलावा अगर आप ईएमआई को लेट पेमेंट करते हो तो 18% पर ईयर के हिसाब से आपको चार्जेस देने पड़ेंगे। स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस हर स्टेट वाइज अलग अलग होंगे। पेमेंट रिटर्न चार्जेस साढ़े चार सौ रुपए लगेंगे। रिपेमेंट मोड चेंज चार्जेस पाँच सौ रुपए लगेंगे।
इसके अलावा और भी कुछ चार्जेस वगैरह है जिसको आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। बात करें यहाँ पे जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनको 20 लाख की प्रॉपर्टी की वैल्यू है तो उसके अगेंस्ट पर उनको 13 लाख रुपए का होम लोन प्रोवाइड किया जाएगा। उनको जो है 13 लाख रुपए का यहाँ पे loan against property या mortgage loan जिसको भी कहते हैं तो वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है साढ़े नौ परसेंट से अगर आप फ्लोटिंग पर ले रहे हो तो। हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है साढ़े नौ परसेंट वाला ही मान लिया। अब चलते हैं यहाँ पे अपने EMI Calculator पे, जहाँ पे देखेंगे महीने की किस्त कितनी बनेगी। तो यहाँ पे हमने होम लोन का अमाउंट डाल दिया कि तेरह लाख का जो है loan against property हमको लोन मिलेगा अगर मेरे बीस लाख रुपए की प्रॉपर्टी की वैल्यू है। रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.9.5% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है। इसके अलावा लोन हमको लेना है दस सालों के लिए। तो देखिए मेरी महीने की किस्त बनेगी सोलह हजार आठ सौ बाईस रुपए की। टोटल इंटरेस्ट हमको पे करना पड़ेगा सात लाख अठारह हजार छह सौ दो और टोटल पेमेंट जो बैंक को वापस करनी हो वो करनी होगी बीस लाख अठारह हजार छह सौ दो रुपए। तो इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू बीस लाख रुपए की है तो आपको उसके अगेंस्ट पे 65% प्रॉपर्टी वैल्यू का जो कि होता है तेरह लाख रुपए का लोन वो आप HDFC bank से ले सकते हो। इसके अलावा रेट ऑफ इंटरेस्ट 9.5 से ऑफर किया जा रहा है और 10 साल के लिए अगर आप लेते हो तो महीने के टोटल इंटरेस्ट चेकआउट कर सकते हो EMI Calculator पर। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जानने हो, चाहे वो होम लोन हो, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, वो ऑफर वगैरह की लिंक आप यहाँ से देख सकते हो। जैसे कि HDFC bank home loan, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। यहाँ से आप रेट ऑफ इंटरेस्ट, कौन कौन सी स्कीमें चल रही है, उसमें क्या फीचर्स बेनिफिट मिलेंगे, क्या एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट रिक्वायर होंगे और कोई ऑफर अगर बैंक ने लॉन्च किया होगा उसका भी लिंक आपको इस वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करेगा। बात करें यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन की क्या लगते हैं तो डॉक्यूमेंट देख लेते हैं। सबसे पहले सैलरी के लिए देखते हैं तो एक आपको रेजिडेंस प्रूफ देना पड़ेगा जिसमें आप ration card, telephone bill, electricity bill, voter ID card दे सकते हो। एक आईडी प्रूफ देना पड़ेगा, इसमें वोटर आईडी कार्ड, एम्प्लॉयर का आईडी कार्ड दिखा सकते हो। इसके अलावा बैंक अकाउंट स्टेटमेंट आपको लास्ट सिक्स मंथ की दिखानी पड़ेगी, सैलरी स्लिप आपको लास्ट सिक्स मंथ की दिखानी पड़ेगी, फॉर्म सिक्सटीन आपको दिखाना पड़ेगा लास्ट टू ईयर का। इसके अलावा जो भी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट पर आप लोन लेना चाहते हो तो उस प्रॉपर्टी के जो डॉक्यूमेंट्स होंगे वो आपको यहाँ पे जमा करने पड़ेंगे। इसके अलावा जो सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल और प्रोफेशनल है तो उनको जो है लास्ट थ्री ईयर का जो है सर्टिफाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है लास्ट ईयर का दिखाना पड़ेगा। एक रेजिडेंस प्रूफ, एक ID proof, bank account statement last six month property के अगेंस्ट पे आप लोन लेना चाहते हो तो वो प्रॉपर्टी के जितने भी प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट हैं उसकी कॉपीज जो है आपको यहाँ पे दिखानी पड़ेंगी। तो ये देखिए कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे रिक्वायर होते हैं। इसके अलावा अगर आपको loan against property के लिए अप्लाई करना, आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे अप्लाई नाउ का आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए loan against property में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन अपनी जो है सबमिट करनी पड़ेगी, जैसे कि नाम हो गया, email ID, mobile number, date of birth, address. इसके अलावा ऑक्यूपेशन डिटेल्स वगैरह हो गई, जैसे कि आप जॉब वगैरह कैसी करते हो, आपकी सैलरी कितनी है, है तो वो आप जो है डिटेल में डाल के यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो इसका जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अगर आप भी HDFC bank से Loan Against Property लेना चाहते हो, आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। इसमें क्या फीचर बेनिफिट मिलेंगे वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो आगे आप किस बैंक के लोन्स के बारे में हमसे जानना चाहते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।